As a founder and CEO our the great Portugal मैं आज मुखातिब हूँ उन तमाम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स से कि जो अपने होम कंट्री में अपनी एमएस या एमफिल की डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं और अब वो Portugal में अपनी PhD की डिग्री हासिल करने जाना चाहते हैं। तो इस वीडियो में मैं उन्हें बताऊंगा कि उन्हें आइल्ट्स चाहिए या नहीं चाहिए, उन्हें कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए इस प्रोसेस के लिए और उन्हें कितना बैंक बैलेंस ज़रूरी है अपने अकाउंट में शो करने के लिए या अपने स्पॉन्सर के अकाउंट में शो करने के लिए और उन्हें इस प्रोसेस के दौरान किस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको इन्फॉर्म करता चलूँ कि वो स्टूडेंट के जिन्होंने अपने होम कंट्री में अपनी एमएस की डिग्री कंप्लीट की है और उनके थीसिस कंप्लीट होना लाजमी है, ठीक है, और उसके बाद उन्हें एक अच्छा स्ट्रॉन्ग जो है वो रिसर्च प्रपोजल लिखना ज़रूरी है उनके लिए कि जिसके अंदर वो एक्सप्लेन करें कि आया उनकी जो PhD की डिग्री है वो क्यों बेनिफिशियल है Portugal के हवाले से, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे उन P M Phil degree holders के बारे में कि जो अपने होम कंट्री के अंदर अपनी एम फिल डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं, तो उनका थीसिस कंप्लीट होना लाजमी है, उसके साथ उनका रिसर्च वर्क भी कंप्लीट होना लाजमी है, लेकिन पब्लिकेशंस मस्ट नहीं है, वो मैटर नहीं करती अपने PhD के एडमिशन को हासिल करने के लिए या इस वीज़ा को हासिल करने के लिए। तो इसके बाद हम बात करेंगे आया उन्हें आइल्ट्स की ज़रूरत है या नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको एक अहम पॉइंट ये बताता चलूँ कि आप अप्लाई करने जा रहे हैं इंडिया से, नेपाल, बांग्लादेश से या पाकिस्तान से, तो आप ये चीज़ नोट कर लें कि हो सकता है कि जिस टेन्योर के अंदर आप अप्लाई करने जा रहे हैं उस टेन्योर के अंदर जो है वो आपके जो कंपटीशन में आने वाले स्टूडेंट हैं उनके पास अगर आइल्ट्स हुआ, अच्छा स्कोर हुआ और वो आपसे पहले एडमिशन मैच्योर कर चुके हैं, तो आप नोट कर लेंगे वो थोड़ा सा फिर आपकी प्रोफाइल के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। और आप बेहतर है अगर आपको बजट में आता है और टाइम है तो आइल्ट्स कर लें, लेकिन आइल्ट्स इस प्रोसेस के लिए लाजमी नहीं है, मस्ट नहीं है Portugal के इस वीज़ा को हासिल करने के लिए। अगर आप आइल्ट्स करते हैं तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आपको कितना आइल्ट्स स्कोर लेना है, तो आपको मिनिमम जो है सिक्स बैंड अपने आइल्ट्स में ओवरऑल आपका होना चाहिए और ईच स्किल के अंदर 5.5 से लेस नहीं होना चाहिए आपका जो बैंड है। और अब तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं कि आपको अपने स्पॉन्सर के अकाउंट में या आपके पर्सनल बैंक अकाउंट में कितने फंड्स शो करने हैं। तो आपको वन ईयर की ट्यूशन फ़ी शो करनी है, उसके साथ Portugal का पर एनम का जो लिविंग एक्सपेंस है जो कि 9120 यूरो बनता है, ये दोनों अमाउंट्स अपने अकाउंट में शो करनी है, तब जाकर आप ये वीज़ा प्रॉपरली अप्लाई कर सकेंगे।
अब लास्ट में हम बात करते हैं कि क्या जो अहम पॉइंट नुक्ता है वो इस प्रोसेस के दरमियान में क्या है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि टाइम जो है वो इस प्रोसेस के अंदर वाइटल रोल अदा करता है। लिहाजा आपको इन टाइम अपने कंट्री के अंदर अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करवाना है। और एक और पॉइंट आप नोट कर लें कि बाज़ यूनिवर्सिटीज़ आपको एडमिशन देने से पहले वो ये कहती हैं कि अपने होम कंट्री से आप उनकी Portugal की एम्बेसी से अपने डॉक्यूमेंट्स को लीगलाइज करवा लें, तो ये भी टाइम टेकिंग एक प्रोसेस है। लिहाजा आपको इन टाइम अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करवाना है, इन टाइम अपने एडमिशन के लिए अप्लाई करना है और इन टाइम एम्बेसी में अपने कंट्री के अंदर अपॉइंटमेंट के लिए जाना है। क्योंकि आजकल ये देखने में आया है कि काफ़ी दफ़ा एम्बेसी की अपॉइंटमेंट लेने का इशू आ जाता है या फिर डॉक्यूमेंट को लीगलाइज करवाने में आपको टाइम लग जाता है, जिसकी वजह से आप ना सिर्फ इन टाइम अप्लाई कर सकते हैं बल्कि अपना वीज़ा भी ज़ाया कर देते हैं। तो हमारी कंपनी जो अवर दी ग्रेट Portugal है, हम स्पेशलिस्ट हैं Portugal के हवाले से, और दूसरा हम इस प्रोसेस से PhD के एडमिशन के प्रोसेस, वीज़ा प्रोसेस से काफ़ी दफ़ा गो थ्रू हो चुके हैं। लिहाजा हमें इस प्रोसेस के हर ईच एंड एवरीथिंग का हमें पता है, तो हम आपको बेस्ट और बेहतरीन सर्विस दे सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं Portugal में PhD डिग्री हासिल करने के लिए, ख्वाह आपका ताल्लुक पाकिस्तान से है, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश से है और आप किसी भी कंट्री में मुकीम हैं, हम आपको ये सर्विस जो है वो बेस्ट सर्विस दे सकते हैं। लिहाजा आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।